हाली में एक इंटव्यू में बिग बोस 17 फेम मनारा चोपडा ने बहन परिनिती चोपडा के साथ रिष्टों में आई दरार जैसी अववाव के बारे में बात की और साफ कहा कि उनके रिष्टे बहुत सुलजे हुए हैं एक्टरस ने बताये कि उन्हों ने बिग बोस के घर में अपनी बेहनों के बारे में क्यूं बात नहीं की क्योंकि ये एक शक्सियत सावित करने वाला सो था और वे अपनी परस्नालेटी दिखाना चाती थी ना कि अपनी बेहनों के नाम पर वोटिंग या फेम लेना चाती थी वही परिनिती संग बिगडे रिष्टों के रूमर्स पर बात करते हुए एक चैट शो पर मनारा चुपड़ा ने कहा अगर मैं अपने परिवार या बेहनों को लेकर बात करती तो मुझे नैपो किट कहते वे कहते कि मेरी खुद की कोई पसनेलिटी ही नहीं है अब जब मैंने उनका नाम नहीं लिया तो उन्होंने एक और कहानी कर दी कि मेरी बेहनों के साथ मेरी रिष्टे अच्छे नहीं है मेरी रिष्टे बहुत सुलजे हुए है मैं वहां खुद को साबित करने आई थी ना कि बेहनों के नाम पर फेम पाने मनारा ने बात करते वे आगे कहा मैंने उनका नाम इसलिए नहीं लिया क्योंकि मैं ये चाहती थी कि लोग मुझे देखे और जाने मैं कौन हूँ मैं अपनी लड़ाई खुद लड़ना चाहती थी जब मैं मीटिंग्स में जाती हूँ और टेस्स देती हूँ तो मैं उन पैरामीटर पर अकेली खड़ी होती हूँ और बिग बॉस के बाद अगर इंडस्ट्री में लोग मुझे से बात कर रहे है तो वे मेरे साथ बात चीत करे है क्योंकि मैं अपनी तरफ से भी उन्हें सहज मैसूस करा रही हूँ वही मनारा ने आगे कहा बेशक लोग जानते हैं कि मैं एक खास फैमिली से आती हूँ लेकिन ये इस वज़े से भी नहीं कि मैं खुद को कैसे पेश करती हूँ आखिरकार ये सब आपके बारे में ही होता है मैंने सब भी बड़े नामों से परहेज किया क्योंकि मुझे पता था कि एक खुद की परसनलेटी बनाने वाला शो था और मुझे अपना वेक्तित्व दिखाना था मनारा चोपडा की मा कामेनी चोपडा हंडा जूलरी डिजाइनर है और पिता रामन राय हंडा पेशे से एक वकील है मनारा की बहन मिताली हंडा एक फैशन स्टायलिस्ट है ऐसी लेटे सब रेट के लिए वाया टॉक को भी सस्क्राइब करें